Hello friends, welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब? सो, आज है फ्राइडे और और आज का ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ मैं आप लोगों के साथ में। अब तीन बज चुके हैं अभी और हम चल दिए हैं बाहर। तो चलिए आप भी हमारे साथ कहाँ कहाँ जाएंगे आपको लेके चलते हैं साथ में। दिशान से हाय। हाय। सभी मार्केट पहुंच चुके हैं और यहाँ पे मैं दिशान के लिए देखूंगी अच्छा कोई पैंट, टी शर्ट, शर्ट कुछ भी मिलेगा तो वो लूँगी मैं उसके लिए और हब्बी के लिए। तो चलिए shopping करते हैं, <laughs> आप घूम लीजिए तब तक मार्केट। हेलो फ्रेंड्स, तो आज है सैटरडे और कल से ये ब्लॉग है कंटिन्यू। मार्केट से आने के बाद इतना ज़्यादा थक चुके थे, काफ़ी लेट हो गया था। हम लोग साढ़े नौ बजे लौट के आए थे घर पे और फिर उसके बाद आके सब्जी वगैरह भी कुछ ली थी मार्केट से, तो वो सब क्लीन करके रखी और खाना बनाया तो वही ग्यारह बारह बज गए थे सोने के लिए। तो फिर मन नहीं हो रहा था और थकान भी हो रही थी <laughs> इसलिए। और आज सुबह भी नहीं बनाया, लंच का भी मैंने इसमें नहीं दिखाया है कुछ भी। सो बस लंच करके हम लोग हो गए हैं फ्री। अभी ढाई बज चुका है, यहाँ पे हब्बी ऑफिस जा चुके हैं। सो फिर अब मैं सोच रही हूँ चलो आपके साथ मैं इस ब्लॉग को पूरा कंप्लीट कर लूँ। और आज कुछ अखरोट रखे हुए हैं, हम लोगों ने पहले ले मतलब लेके आए थे हम लोग, तो कुछ खा लिए हैं, कुछ रखे हुए हैं और खजूर तो अभी लाते रहते हैं खाने के लिए, सो वो रखे हुए हैं। तो मैं सोच रही हूँ इस बहाने अखरोट ख़त्म हो जाएंगे, लड्डू बना देती हूँ अखरोट के और खजूर के मिक्स करके। sugarfreeladdu काफ़ी अच्छे लगते हैं, काफ़ी हेल्दी भी होते हैं। सो मैं ट्राई करती रहती हूँ ये लड्डू, जब भी अखरोट वगैरह मुझे लगता है कि अब खाने वाले हम हैं नहीं इस तरीके से, तो लड्डू बना के ही खा लेंगे। सो वो लड्डू बनाने के लिए अभी चलती हूँ किचन में और आपके साथ शेयर करती हूँ लड्डू की रेसिपी। I hope आपको अच्छी लगे, अगर अच्छी लगे तो लड्डू खा लीजिएगा। <laughs> <laughs> हमारे साथ आप भी। तो चलिए लड्डू बनाना शुरू करते हैं। डेट्स के लड्डू बनाने के लिए ये मैंने डेट्स ले लिए हैं यहाँ पे और इनमें से सीड निकाल के अलग कर दिया है, इसलिए कुछ ऐसे दिख रहे हैं ये।
मैं ये खा के देखो।
और इनको ऐड करने वाली हूँ मैं अब इस जार में और फिर इनको अच्छे से हमको ग्राइंड कर लेना है। और इधर लिया है मैंने वॉलनट, अखरोट बहुत ज़्यादा लिए हैं क्वांटिटी में मैंने, क्योंकि रखे हुए हैं मेरे पास में, तो अखरोट के लड्डू बना दूँगी। और थोड़ा सा मखाना लिया है, क्योंकि डेट्स है ना, और जब ड्राई फ्रूट्स हम मिलाएंगे तो काफ़ी चिप किस चिपकता है सो।
मिर्ची है। मम्मा उसमें मिर्ची है। मैंने खा के देखो मिर्ची है उसमें।
जो जो सामान मैंने ले लिया है, चलिए लड्डू बनाना शुरू करते हैं अब हम। तो यहाँ अखरोट को कर लेती हूँ थोड़ा सा रोस्ट। रोस्ट करने के बाद थोड़ा सा इसका टेस्ट है ना अच्छा हो जाएगा। और वैसे ही बस एक चम्मच घी लिया मैंने, उसी में रोस्ट किया है और मखाने को मैं डायरेक्ट ऐसे ही रोस्ट कर रही हूँ। और बादाम को सबसे पहले किया था मैंने रोस्ट। तो इस टाइप से इनको हल्का हल्का रोस्ट करके निकाल लिया है और काली मिर्च भी ली है मैंने थोड़ी सी, क्योंकि काली मिर्च से जो है ना इसका टेस्ट लड्डू का अलग ही हो जाएगा और अच्छी भी रहती है। सो यहाँ पे अखरोट ज़्यादा दिखेंगे आपको, क्योंकि अखरोट ही ज़्यादा है यूज करने के लिए फ़िलहाल। और मखाना तो इसलिए यूज कर रही हूँ कि बहुत ज़्यादा चिपचिपे से लड्डू नहीं बनेंगे, मखाने से अच्छे लड्डू बनेंगे। और ये देखिए खजूर को भी मैंने अच्छे से पीस के तैयार कर लिया और अपने लिए ग्रीन टी बना के तैयार कर लिया। तो अभी चलती हूँ मैं ये ग्रीन टी पीने के लिए, आप भी पी लीजिए, क्योंकि इवनिंग के टाइम में ही ज़्यादातर मैं पीती हूँ इसे। तो तब तक ये ठंडा भी हो गया, ग्रीन टी मेरी हो गई फिनिश। और फिर आने के बाद में मैंने इसको अच्छे से पीस लिया, जो भी ड्राई फ्रूट्स लिए हैं वो सबको। और ये खजूर में जो पेस्ट है खजूर का, उसी में अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा। चम्मच की मदद से नहीं हो पा रहा था, इसलिए अपने हाथ से कर रही हूँ मैं इसको। बहुत ही ज़्यादा देखिए ऐसे कर के ही हो पा रहा है। और फिर इसके लड्डू बना लेती हूँ। हमेशा मैं एक हाथ से लड्डू बनाती हूँ, <laughs> इसलिए एक ही हाथ यूज हो रहा है देखो लड्डू बनाने में मेरा। तो ऐसे ही मैं लड्डू बना के सारे तैयार कर लेती हूँ। तो ये देखिए लड्डू हो गए हैं बनके तैयार, शुगर फ्री और हेल्दी। तो बहुत ही यम्मी टेस्टी लड्डू लग रहे थे। काली मिर्च ऐड कर दिया, उससे और ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ गया। तो आप भी ट्राई कीजिएगा, I hope आपको ये अच्छा लगे। और लड्डू खा भी लीजिए हमारे साथ आप भी, छोटा सा किसान का है।
देखिए वैलेंटाइन डे की वजह से ये स्ट्रॉबेरी बॉक्स भी <laughs> हार्ट शेप में बनाया गया है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है ना देखने में। मुझे तो बड़ा प्यारा सा दिख रहा था। और ये स्ट्रॉबेरी इसमें लगे हुए हैं, मतलब मैंने धो लिए अच्छे से, साफ़ कर लिए और फ्रिज में रखे थे, अभी निकाले हैं दिशान के लिए मिल्क शेक बनाने के लिए। तो इसके लिए मिल्क शेक बनाऊंगी। और अभी थोड़े थोड़े ये देखो एक दूसरे से चिपक के ऐसे हो जाते हैं, नहीं तो बड़े अच्छे दिख रहे हैं, प्यारे से। खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं मुझे भी और दिशान को भी। सो इसके लिए मिल्क शेक बना लेती हूँ मैं इनसे।
तो यहाँ पे दिशान का मैंने स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक बना के तैयार कर लिया है। तो ये दिशान का गिलास है, उसमें ही पीता है वो जूस शेक जो भी बनाती हूँ मैं, तो इसी में डाल दिया। और स्ट्रॉबेरी के साथ में ही मैं थोड़ा बनाना भी ऐड कर देती हूँ। वैसे दिशान बनाना नहीं खाता, तो स्ट्रॉबेरी के बहाने से उसको पता नहीं चलता। तो यहाँ पे दिशान को स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक दे दिया है मैंने पीने के लिए। अभी वो इसको पिएगा और साथ में टीवी भी देख रहा है। टीवी में उसको कुछ ही फेवरेट हैं, ब्लेड निकता और पेपा पिग, तो वो पेपा पिग। अब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो शॉपिंग किया था। तो ये दिशान के बर्थडे से पहले जो शॉपिंग हुई थी वो सब सामान है। तो दिशान के बर्थडे पे ये सूट आपने पहने हुए देखा होगा, ये टी शर्ट भी, और ये शर्ट लिए है पापा के लिए, पापा जी के लिए। और ये बर्थडे का ही डेकोरेशन आइटम लाए थे। और ये मसाजर मेरे स्लीव पर दिशान का ये शूज, और ये एक मेकअप का सामान भरने के लिए लिया है मैंने बॉक्स, बहुत ही अच्छा है ये, इसमें कोई सामान टूटेगा नहीं। और ये तो नेल पेंट लेके आई थी मैं, पिंक एंड रेड कलर के जेल नेल पेंट, बहुत ही अच्छे नेल पेंट हैं ये। और ये भगवान जी का कारपेट ख़राब हो गया तो वो कारपेट लेके आई एक, और ये मैं एक पाउच बैग लेके आई हूँ, इसमें भी बहुत सारा सामान भर जाएगा। क्योंकि जब जाते हैं ना कहीं पर ट्रैवल करते हैं तो बहुत प्रॉब्लम होती है सामान को भरने में, कुछ टूट भी जाता है कभी-कभी। सो पहले से ही सेफ्टी के साथ में इसलिए सब सामान लिया है। जो कल फ्राइडे को, मतलब जो रात को हम आए थे लेट शॉपिंग करके, तो ये वो सब सामान है जो कि अभी हम लोग जो भी बाहर से सामान आता है तो उसको तुरंत यूज में नहीं लेते, और ये स्टोर बना लिया है बाथरूम को, तो इसी में रख देते हैं ला के सब। जो काम का होता है उसको वॉश करके सैनिटाइज करके यूज कर लेते हैं, जो काम का नहीं है वो सब यहाँ रखा है। तो इस टाइप से ये खजूर के पैकेट्स आते हैं, तो बहुत तरीके के डिज़ाइन में आते हैं, तो वहाँ वो लिए हैं, ये सब इंडिया के लिए। और ये दिशान के चिप्स के पैकेट पड़े हुए हैं, और एक इमली जो मैं वो इंडिया में लेके जाऊँगी, चटनी बनाती हूँ मैं उसकी, तो इसलिए। और ये मैं तेल भी अपना यहीं से ले जाती हूँ, ट्रिचअप मैं ये वाला तेल लगाती हूँ अपने बालों में हमेशा, तो ये तेल। और ये दवाई है, मम्मी पापा दादी सासू माँ वो सब लोग लगाते हैं हेडेक वगैरह के लिए, जैसे विक्स यूज करते हैं उसी टाइप से है ये, तो यहीं से लेके जाते हैं हम ये वाली। और ये दिशान का मिल्क पाउडर है, तो मैं इसको बनाती हूँ उसके लिए।
उसको स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में पसंद है पेडियाश्योर का। और ये लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स के पैकेट्स इसमें हैं, तो ये सब ओट्स भी यहीं से ले जाऊंगी। और इसमें है वो कपड़े जो लेके आई हूँ मैं कल, तो ये दुसान के लिए मैंने दो पैंट लिए थे। और यहाँ पे दो गाउन भी अच्छी लगी मुझे, तो मैंने दो गाउन यहीं से ले ली, क्योंकि मैं वहाँ पे गाउन पहन लेती हूँ, साड़ी पहनती हूँ या गाउन या सूट, तो गाउन ज़्यादातर पहन लेती हूँ क्योंकि कहीं से आओ साड़ी उतारो गाउन पहन लो, ऐसा हो जाता है। और ये इसमें दो हाफ पैंट हब्बी के और एक दिशान का। और इसमें भी ड्राई फ्रूट्स रखे हैं, पिस्ता, काजू फजू इसमें भी हैं। तो कल जो shopping हुई है ये हुई थी, और बाकी जो किचन में यूज करना था सामान वो मैंने रात को ही वॉश करके सारा यूज कर लिया। और हाँ, ये कॉर्न पॉपकॉर्न बनाने के लिए मैं यहाँ से लेके जाती हूँ, बहुत ही अच्छे इसके पॉपकॉर्न बनते हैं। और ये दिशान भाई साहब लेके आए हैं रियान के लिए, इसको रियान को देंगे वो। रियान मतलब उसके चाचा का बेटा है, तो उसके लिए लेके आए हैं दिशान। <laughs>
तो बस यही सब shopping हुई है और थोड़ा बहुत जो कुछ भी बाकी रह गया है वो अभी लेना है, तो इन्हीं दो तीन दिन में हम सारा ले लेंगे और पैक भी कर लेंगे। और चलिए इसी के साथ इस वीडियो को भी एंड कर देती हूँ। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक दे के ज़रूर जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा अगर आप न्यू हैं मेरे लिए तो। तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Bye bye, take care, lots of love.